माता रानी की जय हो, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? कैसी चल रही है आप सबकी लाइफ? उम्मीद करती हूँ आप सब सकुशल और स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज मैं आपसे बात करना चाहूँगी कुछ टॉपिक्स पर कि आप अगर किसी भी वशीकरण की विधि को अपनाना चाहते हैं या किसी भी समस्याओं को दूर करना चाहते हैं तो उन विधियों को आपको कैसे समझें और उनको कैसे अपने जीवन में उपयोग करें। तो उसके बाद ही इस विधि की हम शुरुआत करेंगे, वरना आपसे कुछ गलतियां हो जाती हैं। लेकिन कोई बात नहीं, हम उन गलतियों को भी सुधारेंगे और उन गलतियों को भी हम बताएंगे कि आपको कैसे इस विधि को करना है ताकि आपसे कोई गलती ना हो, जिसकी वजह से आप सही तरीके से विधि को संपन्न कर पाएंगे। आपको लगने लगता है कि वशीकरण का असर नहीं होता या, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि वशीकरण विधिवत रूप से अगर किया जाए तो पूर्ण रूप से उसका असर दिखता है। तो चलिए मैं बताती हूँ आपको कि करना क्या है। एक और महत्वपूर्ण बात कि मंत्रों का उच्चारण हमेशा सही ढंग से करें, क्योंकि सबसे महत्वपूर्ण होता है मंत्र और उसी का उच्चारण आपको सही ढंग से करना होता है। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है कि आपको मंत्रोच्चारण एकदम सही तरीके से करना है, क्योंकि किसी भी प्रकार की चूक आपके कार्य को उल्टा कर सकती है। इसलिए आप चाहें तो मंत्र को लिखकर अपने सामने रख सकते हैं और देख देख कर बोल सकते हैं। तो दोस्तों, जब आप इस vashikaran totke को अपना रहे हैं तो आपको इन बातों को विशेष रूप से ध्यान में रखना है, अन्यथा आप कहेंगे कि हमारी बताई हुई विधि का आपने प्रयोग किया लेकिन उसका असर नहीं दिखा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको ये ध्यान रखना है कि उसे ठीक रूप से आप समझें कि कैसे आपको विधियों को अपनाना है, कैसे विधियों को करना है और कैसे फिर उसी प्रकार उन विधियों का आपको परिणाम मिल सकता है। तो इन सब बातों को आपको ध्यान रखना है। ये जो totka है बहुत ही प्रचंड है, क्योंकि इसके द्वारा आप अपनी लव लाइफ को बहुत ही अच्छा बना सकते हैं और आपके किए इस वशीकरण को कोई काट नहीं पाएगा। दोस्तों, मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक ऐसी विधि जिससे केवल एक घंटे में आप किसी भी स्त्री को अपने प्यार में पागल कर सकते हैं, या कहूँ तो आप एक घंटे के अंदर किसी भी स्त्री को अपने वश में कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये वशीकरण की विधि कैसे आपको करनी है मैं आपको बताती हूँ। आपको करना क्या है, सबसे पहले गोमती चक्र लेना है। स्क्रीन पर आपको गोमती चक्र दिखाया है कि किस तरह का आपको गोमती चक्र लेना है और साथ ही आपको शंकर जी के मंदिर में जाना है, जहाँ पर शिव जी का शिवलिंग ज़रूर होना चाहिए और साथ ही थोड़ी सी मात्रा में आपको जल चढ़ाना है शिवलिंग पर। और इसके बाद आपको उस लड़की का नाम ध्यान करना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं, जिसको आप अपने प्यार में पागल करना चाहते हैं। उसके बाद आपको गोमती चक्र पर इस प्रकार फूंक मारनी है और उस गोमती चक्र को आपको शिवलिंग पर चढ़ा देना है। और जैसे ही आप चढ़ाएंगे शिवलिंग पर उस गोमती चक्र को, और उसके बाद आपको करना क्या है, शंकर भगवान को प्रणाम करना है और बोलना है कि हे भोले भंडारी, मेरी मनोकामना पूर्ण करो। और जैसे ही आप इसको बोलेंगे उसके बाद जिस भी लड़की को आप अपनाना चाहते हैं या उसे अपने प्यार में पागल करना चाहते हैं, वो खुद ब खुद आपके पास चलकर आ जाएगी। भक्तों, मैं आशा करती हूँ कि आपको इस विधि के सभी चरण अच्छे से समझ आए होंगे और आपको इस विधि के किसी भी चरण में अगर कोई दिक्कत है या कोई समस्या है तो आप हमें इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। लेकिन गलती से भी अधूरे ज्ञान के साथ आप इस विधि को ना करें, क्योंकि इसे गलत करने पर आपको इसका कोई भी परिणाम नहीं मिलेगा, तो आप किसी भी समस्या में पड़ जाएंगे। तो इसीलिए आप इससे अच्छा है कि आप हमें संपर्क करें। भक्तों, अपने जीवन में आने वाली किसी भी प्रकार की समस्या के लिए आप हमें डायरेक्ट संपर्क कर सकते हैं और हम आपकी हर समस्या को सुनकर उन्हें संभव रूप से उनका उपाय बताएंगे और आपकी समस्याओं का निवारण करेंगे। तो गुरु माता जी से संपर्क करें और आप हमें व्हाट्सएप के द्वारा भी अपनी समस्या बता सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आप खुश रहें, अपनी समस्याओं से छुटकारा पाएं, अपने जीवन को खुशहाल बनाएं, खुश रहें। मैं लेती हूँ आपसे विदा। जय माता दी।